Lineage OS 20 के वीडियो पे आप सभी का स्वागत है सबसे पहले आप Easter Egg देखिए Android 13 का उसके बाद आप कुछ टैप करके रखेंगे तो Easter Egg में कुछ animations आपको देखने को मिल जाएंगे अब मैं आपको back करके दिखाता हूँ About यहाँ पर आप देख सकते हैं Android 13 लिखा हुआ है Lineage OS version 20 है Build जो इस रोम का है वो है 6 October 2022 का अन ओफिसियल ही आता है आपको मालूम है और डिवाइस का नाम मीडो यहाँ पर लिखा है यह भी अच्छी बात है कि नया OS के साथ security patch भी हमें अक्टूबर महने का ही देखने को मिला है देखिए 6 October का Build है और security patch 5 October का देखने को मिला है काफी अच्छी बात है Otherwise तो बहुत सारे रोम्स ऐसे आ जाते हैं जिसमें security patch पुराना मिलता है vendor security patch की भी बात करें तो काफी latest 5 सितंबर 2022 का देखने मिला है केवल एक मेहना पुराना Otherwise vendor security patch भी एक एक साल पुराना देखने को मिलता है बहुत सारे रोम्स पे कर्णल जो है 4.9.330 Z loss का कर्णल है जिसे Z loss भी बोला जाता है सबसे top notch कर्णल है जितने भी मैं custom roms review करता हूँ उसमें सबसे अच्छे battery backups stability, performance और सभी चीज को मिला के अगर देखा जाए तो सबसे best kernel मुझे Z loss का ही लगता है first preference पे आप मेरे अगर पुराने customers है तो आपको मालूम होगा कि जब भी आप मेरे से नया रोम का suggest करते हैं तो मैं हमेसा first preference lineage OS को देता हूँ क्योंकि ये मेरा favorite OS है और काफी अच्छा performance करता है data all के साबून की तरह 99.99% perfect ये custom रोम होता है 0.1% hidden तो छोड़ना ही पड़ता है जैसे TV ad पे data all साबून या like watch छोड़ देते हैं तो चलिए अब जो kernel की बात करते हैं तो 4.9 अब धीरे-धीरे यही kernel आपको most of the custom roams पे देखने को मिल जाएगा क्योंकि Android 13 का Z loss का kernel जैसे ही रोम आने के बाद release होगा तो बाकी developer भी इनके kernel के source code से अपने रोम को develop करेंगे आगे बढ़ते हैं build date यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया 6 October 2022 का है build number आपको यहाँ पर code language पे दीख रहा है अब हम आते हैं इसके home screen पे यह रहा home screen definitely wallpaper मैंने change कर दिया है क्योंकि lineage ने अपने Android 12 वाले series पे जो wallpaper दिया था वही wallpaper आपको Android 13 पे भी देखने को मिलता है यानि Android 12, 12.1 वाला जो बरसन आया था और 13 इन दोनों तीनों पे सब में wallpaper जो सेम ही मिलेगा आपको जैसे आप first boot करेंगे lineage जो ऐसे तो जाहिर सी बात है vanilla room है आप देख सकते हैं पूरे app मैंने load कर दिये हैं vanilla build है और आपको कौन सा gf flash करना है किस तरीके से flash करना है और step क्या है ये सब मैं आपको वीडियो के description पे भी दे दूँगा साथ में इस वीडियो का अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा skip और forward करके देखेंगे तो गलती आप करेंगे आपका phone खराब होगा आपकी जिम्मेदारी रहेगी मेरी कोई गलती नहीं है अना तो वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा और इस वीडियो पे मैं सब कुछ एक साथ नहीं बताऊंगा आप वीडियो पूरा नहीं देखते हैं इसलिए खीच खीच के आखरी आखरी में ही ये सब चीज बीच में कुछ चीज इंफॉर्मेशन दूँगा कुछ लास्ट में दूँगा ताकि आप वीडियो पूरा देखें सब कुछ सुरू में बताऊंगा ही नहीं क्योंकि आप लोग हरकत वैसी करते हैं चलिए अब आते हैं यहां पर मैंने वालपेपर चेंज कर दिया और यह जो रोम है मैंने इसे टेस्ट किया मेरे टेस्ट रिजल्ट के अकॉर्डिंग यह जो रोम है जैसे कि मैंने आपको कंपेर करके बताया हा ना टीवी एड के डेटावल साबून की तरह 99.99% परफेक्ट यह रोम है 0.01% अगर कुछ मुझसे छूटा होगा जो मुझे इसमें बग्स मिला ही नहीं मैंने इतना बग खो जा फिर भी मुझे बग मिला ही नहीं तो आप मैं और डेपलोपर सब अलग-अलग तरिके के यूजर्स मार्केट में अवलेवल है सब अपने अकॉर्डिंग से टेस्ट करेंगे तो हो सकता है कुछ अगर बग मिले तो आप डेरेट टेलीगराम चैनल मैं दे दूँगा डेपलोपर का उनसे सेयर कर सकते हैं अब बात करते हैं तो मेरे अकॉर्डिंग ये दी परफेक्ट रोम है अभी तक का Android 13 बेज़ रोम पे इससे परफेक्ट रोम आया ही नहीं है जी हाँ इससे परफेक्ट रोम अभी तक नहीं आया है इतना बेस्ट परफॉर्मेंस वाला ये रोम है अब इसकी रिव्यू सुरू कहां से करें यार चलिए शुरू करते हैं इस पर आपको बहुत सारे चीजेस हैं तो एक एक करके बात करते हैं जैसे की प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड मिलेगा अन ओफिसियल रोम है फिर भी आपको सर्टिफाइड ही मिलेगा ध्यान रखेगा थोड़े से आगे पीछे इसके रिव्यूस बनाएंगे ताकि आप लोग कंटिन्यू करें अन ओफिसियल होने के बाद आप यहाँ पर अप्डेटर देख सकते हैं और अप्डेटर चेक कर भी रहा है और अच्छे से काम भी कर रहा है और अभी आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर दिख गया जैसे कि मैंने चेक फॉर अप्डेट किया तो यहाँ पर आपको दिख रहा है 7 अक्टूबर 2 अक का एक नया update भी आपको यहाँ पर आ गया है तो काफी अच्छी बात है इसका नया update भी हमारे पास release हो चुका है आप यहाँ पर देख सकते हैं copy URL करके अगर आप ADM downloader use करते हैं तो आप उसे भी review पे डाल सकते हैं और वहाँ से भी download कर सकते हैं तो यह जो interesting roam है इसका वीडियो के बीच में हम update नहीं करेंगे वीडियो lengthy हो जाएगा तो इस build के जो update है उसके बारे में मैं आपको बाद में दे दूँगा लेकिन आपको download link मैं latest update का ही provide कर दूँगा ताकि जब आप update flash करें तो आपको direct latest roam मिलें तो कुछ users का ये सवाल होता है कि sir ये तो unofficial roam है safe है की नहीं अरे यार safe secure मैंने आप लोगों को कई बार समझाया है official का मतलब होता है किसी भी roam का एक proper website है www.customrom.com मैं नाम नहीं लूँगा roam का तो customrom.com एक proper official website है उस official website पे हर एक device जैसे Redmi Note 4, Redmi Note 5 Pro ऐसे हर एक device के लिए particular एक-एक developer को job पे रखा गया है वो उसी model को develop करते हैं और उसके roam को officially test करके हर महने का security patch के साथ उसका OTA update release करते हैं अपने official websites पे वो होता है official roam unofficial का मतलब होता है जैसे कि यार अब ये phone पुराना हो गया लोगों को इसका body, look, camera पसंद नहीं आ रहा है तो officially update आना इसका बंद हो जाता है बस हमारे जैसे जो old user है जिनको ये legendary device अभी भी चलाने का मन है तो ऐसे बहुत से developer हैं जो un outdated device को भी official की तरह update प्रोवाइट करते हैं बस उनके पास official websites नहीं होता है उनका एक community group होता है जिसमें बहुत सारे लोग मिलके एक room को develop करते हैं कोई kernel बना रहा है, कोई gaming के लिए बना रहा है कोई customization menus बना रहा है इस तरीके का complete group बनके एक room को develop किया जाता है और वो बहुत सारे लोग मिलके एक room को बना रहे हैं तो बहुत तेजी से वो roam develop होता है और एक मैने में दो से तीन भार भी आपको उसका update देखने को मिल जाता है जैसे कि हम lineage के साथ देखते आते हैं एक मैने में इसका दो-दो update देखने को मिल जाता है तो ये जो roam है एक group community के साथ बनाया जाता है जिससे काफी stable रहता है और काफी सारे लोग एक साथ test करते हैं तो बहुत stable लिकल के आता है tag को अगर आप छोड़ देए unofficial तो official roam से ज्यादा बहतर performance करता है lineage का unofficial build OT update भी मिलेगा आपको updater दिया जाता है तो ये सब आप अपने मन से doubt clear कर दो यार banking आप चला सकते हो कोई security का problem नहीं है updates भी आता है legal तरीके से कोई issue नहीं होता है आगे बढ़ते हैं first build पे भी आप देख सकते है physical navigation button light अच्छे से काम कर रहा है ध्यान से देखिए physical navigation button light आपको इतने अच्छे तरीके से काम करता हुआ मिल रहा है otherwise बहुत से roams का 3-4 build आ जाता है फिर भी वो physical navigation button light को fix नहीं कर पाते हैं या तो continuous उनका bug continue रहता ही रहता है यहाँ पर अब बात करें charging LED light की वो भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहा है यहाँ पर आप notification light charging light भी अच्छे से देख सकते हैं साथ में left side पर आपको google page नहीं मिलेगा क्योंकि vanilla room है play store पर जाके google app डाउनलोड करना उसके बाद मिल जाएगा right पर जो आप app install करते जाएंगे वो आजाएगा अब बात करते हैं quick tiles पर आपको यहाँ पर active app जैसे कि आप यहाँ पर tap करेंगे तो active app आपको दिख जाएगा जो background पर run हो रहा है इसके अलावा यहाँ पर android 12 की तरह आपको quick tiles लगेगा लेकिन काफी कुछ change किया गया है यहाँ पर आपको 13 दिख रहा है और 13 का code ने मिल रहा है settings जो है यहाँ top में होता था वो down पर आ गया है shutdown button restart button भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा edit पर जाके आप quick tiles को add कर ले या rearrange कर ले जो भी आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं और theme based monitor engine भी अच्छे से काम कर रहा है wallpaper के according theme भी अच्छे से customize हो रहा है theme से याद आया मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाऊं कि अब हम wallpaper and styles पर जाएं तो यहाँ पर आपको android 12 पे केवाल यह 4 color देखने को मिलते थे लेकिन android 13 पे आपको देखिए और भी जादा बहतरीन तरीके से color customization का benefit मिलता है theme based icon भी अच्छे से काम कर रहा है dark theme तो काम करी रहा है basic colors भी आप change कर सकते हैं theme UI interface के साथ mix up कर लिजेगा जैसे यह wallpaper multi color का है तो आप इसमें multi color का भी options आपको यहाँ पर मिल रहा है आप देखिए कितने सारे multi color का benefit आपको मिल रहा है green वेगरा blue जो भी आप करना चाहते हैं वो सब आप यहाँ से कर लिजेगा wallpaper मैंने बताया है widgets की बात करें तो widget पे आपको android 13 का easter eggs भी यहाँ पर मिलेगा साथ में अगर मैं clock में दिखाँ तो आपको traditional android 13 का stock वाला जो clock interface है जो pixel devices पे आता है वो भी आपको इसमें देखने को मिल रहा है तो यह भी काफी अच्छी बात है कि आपको इस तरीके का widgets भी देखने को मिल जाएगा और जो widgets है इसके list जो है वो जैसे जैसे अपग्रेड होते जाएंगे जितना आप app लोट करते जाएंगे जैसे कि मैंने widgets लोट किया तो उसका widget आ गया है उसी तरीके से launcher मैंने लोट किया उसका widget है तो जितने आप app लोट करते जाएंगे जैसे suppose आपने whatsapp लोट किया तो उसके कुछ widgets आएंगे उस तरीके से widget आपके पास increase होते जाएगा home settings की बात करें तो try bucket वाला जो इसमें launcher हमेशा से मिलते आया है वही launcher मिलता है काफी fast fluent है pixel launchers पे जाने की जरूवत नहीं है जब अगर आप जाना चाहते हैं तो वह आपकी choice है आप कर लिजेगा आपकी freedom है आपका device है मेरे according तो जरूवत नहीं पड़ेगा आगे वड़ते हैं यहाँ पर आपको hidden and protected app का भी features मिलता है जो आप कुछ apps को hide भी कर सकते हैं और फिर यहाँ से access कर लिजेगा तो इस तरीके के first build पे ध्यान रखिए यह first lineage build आया है बट इतनी अच्छी तरीके से build आया है क्योंकि lineage के developer कभी भी जल्दवाजी नहीं करते हैं 15 अगस्त को google ने अपना android 13 release किया ऐसा नहीं यह lineage चाहता तो लिकाल देता 15 अगस्त के बाद 20 अगस्त तक 45 दिन के अंदर पे android 13 का initial build alpha build जिसमें bugs ही bugs रहते और सितंबर में भी लिकाल सकता था लेकिन नहीं उसने अक्टूबर पे fully stable करके लिकाला है अब आगे बढ़ते हैं यहां पर से अब हम कुछ थोड़े से reviews पे आते हैं जैसे कि मैंने बता दिया play store certified है device बिल्कुल भी rooted नहीं है तो banking app 100% safe secure रहने वाला है कोई error नहीं आएगा और busy box भी आपको इसमें install करके दिया गया है काफी अच्छी performance देगा कोई भी problem आपको busy box के regarding भी नहीं आने वाला है तो phone route नहीं है data safe secure रहने वाला है और जैसे कि मैंने बता दिया unofficial के tagline को आप भुल जाओ OTA updater भी आपको इस पे दिया गया है आप यहां systems पे जाके updater पे जाके अपने device को update कर सकते हैं तो यह तो हो गया updating के लिए अब बात करते हैं कुछ default देखिए dialer भी आपको जहिड सी बात है AOSP dialer मिला है और call recording आप यूज कर पाएंगे लेकिन अब आप G flash करते हैं अगर उसमें आपने small size का G flash नहीं किया something माल लीजे कुछ big size का G flash कर दिया तो आपका dialer क्या है AOSP dialer से upgrade होके Google dialer पे आ जाएगा जिसके कारण आप call recording का benefit नहीं ले पाएंगे तो यह choice आपकी है आपको कैसे करना है कौन से G flash करना है वो आपको के उपर मैं छोड़ दिया हूँ आगे बढ़ते हैं चार्जिंग की बात करें तो इसे जो 99.99% कि टानु वाला जो मैंने add बला था ना तो उसमें जो 0.01% जो था वो यही मुझे मिला है पूरे खुजने के बात कि रोम में lineage में क्या कमी रह गया क्या कमी रह गया क्या बगा आ गया तो वो यही है कि जो charging है यार वो थोड़ा सापको ऐसा लगेगा कि पूरा का पूरा 10 watt का performance नहीं मिल रहा है 10 watt से slow charging है बट charging कैसे भी हो slow हो चलेगा चला लेंगे बट stand by time तो भई मासा अला जबरदस्त है stand by time event और सा कर्णल आप देखते रहे हैं अभी से लिखके रख लिजिए बहुत सारे अपकमिंग कस्टम रोंस में इसी का कर्णल यूज किया जाएगा और android 12 पे भी 12.1 पे भी बहुत से कस्टम रोंस पे lineage का ही कर्णल यूज होता आया है तो यह मैंने बता दिया एक minor सब बग अगर आ करें तो device पे hitting तो देखने ही नहीं मिला है यह काफी अच्छी बात है और इतनी अच्छी performance की जो मैं तारीफ कर रहा हूं वो हमें देखने को मिल रहा है base kernel पे OC kernel की भी ज़रूरत नहीं है बहुत से developers यह करते हैं कि kernel को OC कर देते हैं overclock कर देते हैं और कुछ users को भी यह mentality होता है कि यार overclock kernel है तो gigahertz बढ़ जाएगा तो RAM processor ज्यादा perform करेगा device gaming में अच्छा performance रहना गलत बात आप वीडियो पे continue रहें मैं आपको N22 और gigbench भी दिखाने वाला हूं आपको देखके समझ में आ जाएगा कि base kernel पे भी सही तरीके से programming किया जाए तो क्या कुछ नहीं किया ज जा सकता है तो continue रहें तभी आपको पता चलेगा इस वीडियो को जान बुझके मैं इस तरीके से आगे पीछे करके बना रहा हूं ताकि आप वीडियो पूरा देखें जी हाँ पूरा आपको वीडियो देख रहा है इसलिए इस तरीके से वीडियो बनाया जा रहा है अब आ बहुत ही बड़ी opportunity वाली बात है और सबसे बड़ा thanks जाता है developer को Zloss को कि उन्होंने इतना जवरदस्त रोम बना के दिया है और इतनी जल्दी Android 13 को stable बना दिया हमारे Redmi Note 4 के लिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं कुछ me app के side load की बात करें जैसे की apkmirror.com से मैंने MI का music app download किया है excellent काम कर रहा है बीना किसी bug के lag कुछ नहीं है न एप crash हो रहा है कुछ भी नहीं आप अराम से side load करें apkmirror.com से और MI के music app का भी benefit ले लीजीगा अगर आपको MI music app नहीं चलाना है कोई बात नहीं आपकी मर्जी है आप default वाला music app भी चला सकते हैं आप जो GF less करेंगे उसके according ये music app आएगा अगर आप heavy size का GF less करेंगे तो ये music app गायब हो जाएगा उसके जगा YT music आजाएगा जो Google का नया music app है दिहां रिखेगा तो GF के according ये सब app depend करेगा इससे आगे बढ़ा जाए अब मैं आपको Google Photos पे ले चलता हूँ Google Photos आप Play Store से भी डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे दिये हुए description पे alternative link से भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप मेरा link यूज़ करते हैं तो आपको Google Photos के अंदर magic eraser मिल जाएगा जिसके मदद से आप unwanted जो abstract है backgrounds है उसे आप erase कर पाएंगे अपने photos पे तो ये अच्छी बात है अगर आपको वैसा नहीं करना है तो direct app Play Store से भी use कर सकते हैं unlimited photo storage नहीं मिलेगा क्योंकि lineage OS एक अलग OS है इसको Google Pixel की जैसे treat नहीं किया जाता है ये pixel based device या रोम नहीं है pixel experience, pixel experience plus इस type की device की रोम नहीं है तो pixel device के तरह treat नहीं किया जाएगा तो आपको full storage देखने को नहीं मिलने वाला है मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है मुझे इस तब चीजों से कोई फरक नहीं पड़ता है आगे चलते हैं side load application app याने की SAI इसकी मदस्ती मैंने gigbench को side load किया है और google photos app को side load किया है device restart करने की ज़रुवत नहीं पड़ती है बहुत ही अच्छी तरीके से performance करता है और आप side load application में .apk के अलावा भी दूसरे extension के app को भी install कर सकते हैं जैसे की gigbench मैंने जो load किया है उसका extension है .apkm उसी तरीके से google photos का भी .apkm है तो वो आप side load application से install कर सकते हैं magic module तक आपको jump करने की ज़रुवत नहीं पड़ेगी तो ये काफी अच्छी बात हो गई basic gallery आपको दिया गया है again मैं बता रहा हूँ depend करेगा g app के सार आप अगर g app को change कर देंगे बड़े size का g upload करेंगे तो gallery app अपग्रेड होके switch हो जाएगा by default google photos app पे जैसे की music app switch हो जाएगा yt music पे और aosp dollar switch हो जाएगा google dollar पे तो इतना तो आपको मालूम ही है calendar भी google calendar पे चले जाएगा आप देख लीजिएगा calendar जो है अभी aosp calendar है यह google calendar पे switch हो जाएगा अगर आप big size का gf less करते है calendar सी की बात करें तो me calendar जो है miui 12.5 port वाला बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है आपको description पे दिये गया link से calendar app को download करना है install करना है पूरे permission प्रवाइट करना है उसके बाद settings पे जाके Chinese calendar बंद कर देना है फिर आप इसका मज़ा देखिए अराम से काम करता हुआ आपको मिल जाएगा बात करते हैं calculator, browser सब AOSP वाला है अच्छे से काम करता हुआ मिलेगा audio effects की भी बात करें ये भी performance कर रहा है ऐसे बात नहीं है कि performance में issue आ रहा है या base travel ठीक से काम नहीं कर रहा है अच्छे से काम कर रहा है आपको wiper तक का जाने की जरोत नहीं पड़ेगी जो wiper vpx जो आप अलग से load करते हैं sound improvement करने के लिए वहाँ तक जाने की जरोत नहीं पड़ेगी इसके through भी आप कर पाएंगे आगे बढ़ते हैं अब थोड़े सी detail पे आते हैं DRM info याने की जो Netflix user है Netflix user को L3 का support मिलेगा इस ROM पे क्योंकि सभी ROMs पे L3 ही मिलता है Redmi Note 4 पे तो कोई बड़ी बात नहीं है 480P पे आप चलाएं तो ये तो रहा Netflix की बात File Manager वेगरा AOSP वाला है सब कुछ अच्छे से काम कर रहा है अब यहाँ पर कुछ Importance एप को हम अभी फिल हाल के छोड़ते हैं और phone के settings पे आते हैं जी हाँ आगे पीछे load करना ही पड़ रहा है वीडियो आप लोगों को वीडियो पे continue रखने के लिए मुझे अब आपको Digi4Tech चैनल को subscribe करना है bell बटन दबाना है notification icon click करना है मेरे सारे वीडियो को देखना है like करना है, share करना है और comment drop करना है चैनल पे playlist पे जा के custom room, gaming video, unboxing reviews sale के video, technical views वाले वीडियो भी देखने है आपको मेरे alternative चैनल को भी subscribe करना है, bell बटन दबाना है notification icon click करना है about पे आपको social platform के links मिलेंगे, सभी जगों जाके मुझे follow कर लें, chatting करना चाहते हैं तो telegram chat पे आ सकते हैं सवाल जवाब या कुछ doubts है वीडियो के comment पे पूछ लिजएगा मैं सभी जगों पे अवलेवाल हूँ telegram, instagram, facebook, twitter, pinterest, reddit, tumblr सब जगों पे आपके लिए मैं इतनी मेहनत करके वीडियोस बारा आ रहा हूँ एक ही दिन में मैंने चार्चर वीडियोस अपलोट के full detailing reviews के साथ आप इसे please पूरा watch करे like करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें अब हम आते हैं अपने roam के बाकी हिस्से के reviews पे आप लोगों को continue रखने के लिए ऐसी step by step part part पे वीडियो को बनाना पड़ रहा है ताकि आप attract रहें continue रहें otherwise आप इसकी forward करके देखते हैं तो यह जो control panel है first of all scroll, smoothness, freedom देखे इतना मज़ा आ रहा है इसे scroll करने पे just start करते ही खतम तो यहाँ पर आपको UI interface इतना smooth देखने को मिल रहा है जबकि मेरा device है 3GB RAM और 2GB storage वाला तो systems पे आते हैं developer options पे आते हैं यहाँ पर आप देखें 1.7GB system consume कर रहा है और अगर मैं आपको यहाँ पर आप दिखाओं देखें यह जो app opening है और background पे जो memory पे रखा गया है कितनी अच्छी तरीकेते देखें smoothness देखें रों की और पूरे app memories पे हैं इसके बाद इतने app को memory में रखने के बावजूद cable memory यूज हो रहा है 1.7GB जब आप first boot करेंगे तूरंत यहाँ पर चेक करेंगा तो 1.5GB का system consume देखने को मिलेगा तो इतने app लोट करने के बाद और सभी app को मैंने memory में रखा है उसके बावजूद 1.7GB का RAM consume देखने को मिला है नेट पे कुछ नहीं है बताने लाए correct device में भी कुछ नहीं है apps में भी नहीं है direct हम चलते है बैटरी पे तो जैसे कि मैंने बैटरी बताया बैटरी जबरदस्त बैटरी है एक full working day का आपको battery backup मिलेगा stand by time की भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है बहुत ही अच्छा stand by time भी आपको मिलेगा और काफी अच्छी performance ये वाला candle देगा बिल्कुल भी candle change करने का सोचना भी मत इतनी वड़ी गलती मत करना otherwise आपको performance मजा नहीं आएगा जो default candle मिला है चुप चाप उसी पे चलाना है आपको कोई change करने की जरूरत नहीं है अगर change करोगे तो आपकी खुद की जिम्मेदारी है मेरी कोई जवाबदारी नहीं है कि कोई problem आएगा तो आगे बढ़ते हैं storage की बात करें storage RGB लिया है ठीक है थोड़ा सा जादा लिया है बाड़े साथ RGB something कुछ लेता है सभी ROMS बट आधा जीवी जादा लिया आधा जीवी कोई matter नहीं करता है एक अच्छे performance based ROM के लिए इसमें सब कुछ 99.99% काम करता है ऐसे based ROM के लिए आधा जीवी क्या मैं 1GB देने को तैयार हूँ तो मुझे कोई problem नहीं है तो आपको भी नहीं होनी चाहिए sounds and vibrations के अंदर अगर हम बात करें तो सीधा हम नीचे आते हैं direct sound भी working आपको मिलने वाला है साथ में audio effects आपको बाहर दे दिया गया है ये भी अच्छी तरीके से काम कर रहा है sound से बहार displays भी कुछ नहीं है बताने रहा है mostly जो settings होता है typical वो सब settings है काम कर रहा है आगे बढ़ते है direct securities पे आते हैं तो security पे आपको screen lock, fingerprint lock यहाँ पर मिल जाएगा और smart lock मिल रहा है app lock आपको इसमें नहीं मिलेगा first build है कोई बड़ी बात नहीं है बट आप launcher से hidden apps कर सकते हैं तो वो भी अच्छी बात है device की बात करें तो यह जो रोम है first build है developer ने साब बताया कि phone का रोम encrypt रहने वाला है और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं phone का रोम encrypt है तो जब आप इस रोम को flash करेंगे तो आपको अपना data copy करके backup कर लेना है nano drive में नहीं करना है ध्यान रखिये का आपको अपने pen drive पे copy करें memory card में copy करें computer laptop या cloud में कहीं पर भी करें nano drive बैक अप नहीं लेना है वो restore आप नहीं कर पाएंगे काम नहीं करेगा developer ने साफ बता दिया है तो ऐसा गलती ना करें फिर comment में मत पुछने आईएगा कि मेरा backup काम नहीं कर रहा है phone का room encrypted ही आपको मिलने वाला है developer ने encrypt room ही create किया है और बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है अब आगे बढ़ते हैं securities से बाहर अगर हम लिकलते हैं तो यहां पर अगर मैं आपको दिखा हूँ तो आप देख सकते हैं systems के अंदर आपको कुछ customization settings मिलेंगे जैसे buttons के settings पे आप जा सकते हैं on screen navigation bar आप on off कर लिजेगा customizations आप यहां पर बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं even partial screenshot का भी features आपको first build पे ही लाके दिया गया है इससे बाहर चलते हैं status bar पे आपको सभी settings मिल जाएगे network traffic indicator 4G का, clock का, date time का battery percentage का, brightness slider सब कुछ आपको यहां पर मिल रहा है status bar में gesture पे भी आपको cute camera, three finger screenshot सब कुछ camera मिल जाएगा यहां press and hold बटन के अंदर आपको google assistant का भी setting मिल जाएगा, आप उसे भी enable, disable जो भी करना है आप कर लीजेगा developer option मैंने आपको बता दिया है अब आप देखिए, room कितना smooth है, देखिए एक बार मैंने scroll किया, पूरा developer option start to end आगया, अब मैं open कर रहा हूँ start to, top चले गया इतनी smoothness आप किसी भी gf build वाले room पे try कर लीजेगा, इतना smoothness आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा कल ही, मताब आज ही मैंने 4 से 5 वीडियोज upload किये हैं, अपने custom room वाले playlist के अंदर youtube channel पे, उसमें से किसी में भी मुझे इसके close to performance भी देखने को नहीं मिला है अब हम आएंगे अपने कुछ दूसरे app के reviews पे, तो वीडियो को आपको क्या करना है, continue रखना है, जी हाँ, continue अगर आप रखेंगे, तभी आपको details, information मिलती रहेंगे अब हम आते हैं अपने दूसरे review पे तो यहाँ पर आपको lineage OS में जीतना customization मिलना था, मिल चुका है अब कुछ बात करते हैं camera app के, तो camera app जो है traditional graphene OS का camera system नहीं दिया गया है इस पे आपको lineage OS का default camera system दिया गया है नए mode के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर आप videos भी आप click करेंगे तो बहुत सारे modes है यहाँ पर आप देख सकते हैं full HD, UHD, HD, HD बहुत सारे features दिया गया है torch के, mic के, settings के और photos के अंदर भी आप 4 is to 3 16 is to 9, expect ratio भी change कर सकते हैं और यह जो camera है, यह इनका lineage OS का खुद का camera system है तो काफी मज़ा आया मुझे इस camera app को भी use करके काफी अच्छा है, देखिए about में मैं दिखाओं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं org.linegeOS.aperture version भी है 13 यानि के android operating system के साथ इससे tie up करके version कर दिया गया है तो बहुत सी बार हमें graphene OS camera देखने को मिलता था, maximum amount of custom roams पे, तो यह अच्छी बात है कि हमें lineageOS का camera system भी देखने को मिला है Gcam की बात करें excellent तरीके से काम कर रहा है Gcam 4K 60fps भी मैंने access करके देखा ज़्यादा कोई device हीट नहीं हुआ या camera app crash भी नहीं हुआ है तो आप 4K 60fps भी access कर लेंगे अराम से Gcam के साथ, तो यह भी अच्छी बात है कि Gcam भी excellently काम कर रहा है, बीना किसी problem के 1x2x mode, night side astrophotography और बहुत सारे portrait mode यह सब भी आपको features मिलेंगे, और slow motion तो काम करता ही नहीं है, खेर को कभी भी कोई बड़ी बात नहीं है, slow motion के लिए आपको play store पे जाना है, यहाँ पर open camera app डाउनलोड करके slow motion यूज कर लेना है 720p पे, 1080p पे अगर आपको ANX camera चीए या MIUI user interface वाला camera चीए तो play store से ही आप cool me camera डाउनलोड कर लेना, उसका भी performance ठीक ठाक है यार above average के category का या average category का आप बोल लो normal user के लिए clarity वैगरा more than sufficient है अगर आप pro level के user हो तो gcam या lineage वैस का भी camera use कर सकते हो, आगे चलते हैं थोड़ी सी detailing हम device info के साथ देखते हैं, यानि कि इस device पे आपको किस तरीके का details मिलता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा octa core processor का 8 core का megahertz आप देख सकते हैं device की basic details आपको यहाँ पर दिख रही है, hardware का 625 का भी detail आपको यहाँ पर दिख रहा है direct हम systems पर चलते हैं तो product जो है, यानि की OS जो है lineage OS middle है, यहाँ पर android 13 based rom का API भी आप देख लीजिए, वर्सन 33 है security patch 5 October 2022 का मिल रहा है, kernel जो है, आपको Zilos का ही मिलना है check tuber का build है, साथ में यहाँ पर आपको DRM का भी info दिख रहा है L3 based है, बैटरी भी performance काफी अच्छे के साथ लिकल के आता है, कोई performance का issue नहीं है Wi-Fi पे connectivity इसू भी नहीं है, apps की details आप यहाँ पर देख सकते हैं, camera पे API to enable करके दिया गया है और सभी तरीके के sensor अच्छे से काम कर रहे है, बिना किसी problem के, तो यह तो 3GB device पे इतनी अच्छी performance कर रहा है 4GB पे तो काफी मज़ा आ जाएगा इस lineage OS को use करने पे, अब हमारे पास क्या बज़ गया, अब हमारे पास कुछ details बज़ गया है जैसे कि आप hidden settings भी access कर सकते हैं, play store से इस app को download कर लिजेगा और थोड़े बहुत और roam को अपने तरीके से deep level पे customize करना चाहते हैं तो कर लिजेगा, अब दूसरे एक और app की बात करते हैं, MIUI downloader app की, तो यह भी app काफी अच्छा है, इसके अंदर भी आपको hidden features मिलता है, आप यहां से भी use कर सकते हैं, और app भी use कर सकते हैं, get apps की तरह आपको MI app के updates यहां पर मिल जाएंगे, जो app आप side load करेंगे, उस सब app का अग जब update आएगा, तो इन दोनों app का cut cut इसलिए दिखा रहा है, क्योंकि यह port app है और इन दोनों का update आने के बावजूद आप यहां से update नहीं कर पाएंगे बाकी जैसे MI music app मैंने बताया है, उसका update आएगा वो आप यही पर मिल जाएगा, उससे आप access कर सकते हैं, तो उस तरीके का यह benefit आपको यहां पर मिल जाएगा अब हम आते हैं, अपने दूसरे कुछ बचे-कुचे apps के reviews पे, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहां पर आपको YouTube पे 4K वीडियो भी enable मिलने वाला है और उसका भी benefit आप अराम से ले सकते हैं, बीना किसी lag के 4K वीडियो भी अच्छ चलेगा, जैसे कि मैंने बताया जब कैमरा पे 4K वीडियो recording भी enable है, तो मैं आपको यहां पर देखे, इस वीडियो को pause करके ही दिखा देता हूँ, कि यहां पर आपको settings चेक करवा दूँ, देखे आप देख सकते हैं, 2160 60fps की भी वीडियो काफी अच्छे से प्ले होगी, बीना किसी problem के, तो 4K का performance भी इस custom room में जब रदस्त लिकल के आया है, तो आपको कोई भी problem नहीं होने वाला है अब हम आते हैं, अपने इस room पे, जिनका जो ऐसे कुछ user है, जिनका सांस रुका हुआ था कि वो हिस्सा कब आएगा, वो हिस्सा कब आएगा, तो वो आ चुका है, अब मैं आपको benchmark बताने वाला हूँ इस room का, तो benchmark लिए सबसे पहले हम सुरू करेंगे, gig bench पे gig bench का मैं आपको score दिखाता हूँ, यहाँ पर आप जाए, history पे जाएं, और यह रहा gig bench का score single core का, आपको 827 मिलेगा, multicol पे 3707 मिलेगा काफी अच्छा score है अब मैं आपको इस पे computing score भी दिखा देता हूँ, computing score जो है, 3069 पे है, तो rendering वेगरा जब आप करेंगे, तो computing score भी आपको काफी काम आने वाला है तो यह भी performance काफी अच्छा लिकल के आएगा, अब इससे बात करते हैं, आगे, आप लोगों का main जिस पे आप इंतिजार करते बैठे रहते हैं, वो है N2 का score, इसका score देखे आप चौक जाएंगे देखिए, 137,722 आप Snapdragon के 625 processor पे कभी इतना high N2 score किसी भी custom ROM पे आज तक नहीं देखे होंगे mostly 1,27,000 तक ही जाता था, 1,28,000 27,000, यह maximum था Snapdragon 625 के लिए but 1,37,722 जाना है, यह impossible था, but Lineage OS के Android 13 के पे यह भी possible होस चुका है आप देखेंगे, टेस्टिंग के दौरान battery drain के वल 5% हुआ है तो यह इतनी अच्छी excellent level का ROM बनाना कोई मजाग बात नहीं है अब आप देखिए, इस ROM की fluidity देखिए, इतना fast है उपर से पूरे app अभी भी standby पे है, कितनी apps है 3GB वाले phones के according, 3GB वाला मेरा device है, फिर भी सारे app यहाँ पर screen और देखिए और Android 13 का जब आप कोई music या video प्ले करेंगे तो उसे आप pause करेंगे तो यह भी इस तरीके का control panel आ रहा है, यह भी अच्छे से काम कर रहा है यहाँ पर the phone लिखा है जब आप यहाँ पर यह से tap करेंगे तो आप यहाँ पर Bluetooth इस भी कर लगा के 8GB है, क्योंकि इतने एप स्टेंडबाई में है भाई, इसे भी तो आप नोटिस करें, इतने एप को स्टेंडबाई पर रखने के बाद RAM इतने control पर यूज हो रहा है, कितनी कमाल की बात है, Android के इस रोम को आप lifelong चला सकते हैं, जब तक के नया operating system का build नहीं आता, इतना जबरदस्त बना की दिया गया है Lineage OS version 20 Android 13, 5 October 2022 security patch, vendor security patch 5 September 2022 kernel है 4.9 Z loss का और इस वीडियो को अब हम यहीं end करेंगे, लेकिन क्या आप इस वीडियो का installation देखना चाहते हैं, चलिए दिखा देते हैं, तो अब हम reboot करते हैं, recovery पे Lineage OS को load करने का जो प्रोसीजर है, वो थोड़ा सा complicated है, different है तो ध्यान से सुनना, इस step को बिल्कुल भी skip मत करना आप कोई भी सा custom recovery यूज करते थे इस से पहले Android 12 तक का ROM flash करने के लिए उस recovery पे सबसे पहले आप boot कर लें, उसके बाद Lineage OS के developer ने नया custom recovery डेपलोप किया है जो की है TWRP और उसका वर्सन है 3.6.2 under 12-0 ये वाला recovery आपको download करना है, उसके बाद आप simply से इस तरीके से जो आप orange fox यूज करते हैं pitch black या पुराना वाला TWRP उसमें आप आना, और वहाँ पर जहाँ पर भी आप download करके रखें, सब्बोश्च download folder पे रखें, कहीं पर भी आप रखें तो वहाँ पर आके आपको उस recovery file को select कर लेना है और जैसे ही आप recovery file को select करेंगे तो आपको menu आएगा कि आपको वह कहाँ पर load करना है हना, तो वहाँ पर list आएगा उस list पर आपको recovery को select करना है recovery को select करके simply swipe करना उसके बाद reboot to recovery करना ध्यान रखना, system पर reboot नहीं करना है reboot to recovery यह step हो गया, ठीक है अब उसके बाद आपका recovery यह वाला वरसन हो जाएगा उसके पर सबसे पहला काम करना है आपको wipe पे आना है और format data पे जाके yes type करके आपको अपना पूरा data format कर देना है इस process करने से पहले आपको backup करना है वो मैंने बता दिया है, हना तो वो step यहाँ नहीं बता रहा है, तो बोलना मत कि sir मेरा data delete हो गया, इतना common sense लगाओ तो यहाँ पर आप yes लिक के type करना है उसके बाद आपको वापस से reboot to recovery करना है जी हाँ यहीं पर आगे आगे continuous process नहीं करना है हर process के बाद आपको reboot करते जाना है पहले आपने अपना पुराने recovery से इस नहे recovery पे install किया reboot to recovery किया, फिर wipe पे आए format data में जाके yes कर किया फिर reboot to recovery किया उसके बाद आपको फिर से wipe पे आना है advanced wipe पे जाके delv, cache, system, data, vendor और internal stories इन सभी को wipe करना है select करके wipe करेंगे तो internal stories को जब आप wipe करेंगे तो वहाँ पर एक error आएगा data slash vendor यह वाला mount नहीं हो रहा है करके red color में लिखा रहाएगा ignore करें उसके बाद home button पे आए again reboot to recovery करें अब reboot to recovery होने के बाद यहाँ पर क्या हुआ आपका पुराना recovery से नय recovery बन गया data partition वेगरा change हो गया phone को encrypt करने के लिए पूरा पूरा process ready हो चुका अब आपको क्या करना है data cable से PC पे connect करना है या OTG के pen drive आप लगा ले या memory card लगा ले अब हमें ROM install करना है तो सबसे पहले अगर आप data cable से ROM को copy करेंगे internal storage पे तो आप यहाँ पर देखेंगे आप मुझे तो data मिली रह नहीं है data है कहां आप यहाँ पर storage में भी जाएंगे internal storage select है फिर भी आप बोलेंगे देखेंगे by default HD card select है यहाँ पर आपको कोई भी ROM का file दिखेगा ही नहीं तो है कहां इसलिए आपको क्या करना है आपको यहाँ पर up level पे जाना है और यहाँ पर data के अंदर अब आपको क्या करना है media data के अंदर आपको media स्क्रॉल करके खोजना है यह रहा media इसके अंदर आपको lineage OS का ROM file मिल रहा है और GF file मिल रहा है जो developer zloss ने ROM file हमारे लिए suggest किया है वो है Nick GF का basic variant को flash करने बोला है बट अगर आप Nick GF के अलावा दूसरा GF यूज करना चाहते है तो मैं recommend it नहीं करूँगा जो developer ने बोला है उसे ही flash करें हाला कि Nick GF पे basic के जगा आप थोड़े बहुत changes कर सकते हैं जैसे कि core यूज कर सकते हैं या फिर omni यूज कर सकते हैं stock यूज कर सकते हैं full यूज कर सकते हैं GF Nick कही use करें क्योंकि इसी के through test किया गया है इस पे आप जो variant है वो भले कम जादा कर सकते हैं बट GF change ना करें ठीक है यहाँ पर इसे भी flash और इसके बाद इन सभी को flash करने का तरीका तो आपको मालू है या roam को select करना है swipe करना है उसके बाद roam flash होने के बाद wipe cast करें उसके बाद वापस सी GF flash करें फिर wipe cast करें उसके बाद आपको simple reboot to system को click कर देना है जैसे ही आप reboot to system को click करेंगे तो आपका device lineageOS पे boot हो जाएगा फिर setup screen आ जाएगा उससे आप setup कर ले अपने जरुवत के हिसाब से अपने account वेगरा setup कर लीजिएगा logging कर लीजिए और fingerprint, password जो भी आप setups करना चाते हैं वो सब कर ले फिर device आपका use करने के लिए full performance के साथ ready हो जाएगा और ये device ऐसा बहतरीन device है lineageOS का कि आपको 24 घंटा देने की जरुवत नहीं है इसे set होने के लिए already set होके आएगा इतना बहतरीन performance first boot के साथ ही आपको देखने को मिल जाएगा कि आप चौक जाएगे इतनी बहतरीन performance है इस ROM की तो अब मैं इस ROM को continue करूँगा देखते हैं और इसके नए updates के भी links आपको प्रोवाइट कर दूँगा और आपको इस तरीके के बहतरीन वीडियोस के लिए डीजी फॉल्टेक चैनल से बहतर चैनल नहीं मिलने वाला है क्योंकि मैं आपकी हर एक request को fulfill करता हूँ आपके comments को पूरी जवाब देता हूँ और आपके request के according latest content आपके पास हाजीर करके देता हूँ तो इस तरीके के वीडियोस पे आप मेरे चैनल पे continue रहे next वीडियो पे मिलते हैं तब तक ले thank you have a nice day good bye